आज की वीडियो कच रह जाता है श्रीमान अंसारी जी के इस कमेंट को अंसारी जी आपके कमेंट के लिए बहुत बहुत अनेवाद इन्होंने SBI Life Insurance Company Limited के स्मार्ट चैम प्लान की वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट किया है अगर आप लोग स्मार्ट चैम प्लान के Limited Premium Payment Time के साथ में सारी Benefit जानना चाते हैं और Eligibility Criteria को समझना चाते हैं तो आज की वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करें आपको स्मार्ट चैम प्लान की वीडियो का लिंक मिल जाएगा इसी के साथ आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप अगली वीडियो किस टापिक पे चाते हैं और किस प्लान के वारे में जानना चाते हैं आपका कोई सुझाव है तो वो भी आप लिख सकते हैं क्योंकि हमारे एक वीडियो लाते हैं आपके सुझाव और प्रशनों के इन्सार लगाता है इसलिए वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें हेलो एविवान बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आप देख रहे हैं यूदरीयल मैं हूँ आपका अपना निजी सलाकार अमित्राश शर्मा चलिए जानते हैं SBA Life के Smart Champ Insurance Plan के Single Premium के Case में क्या Benefit होंगे तो Benefit की बात करते हैं सीधा पहला जो Benefit है उसे का आगया Smart Benefit जिसे हम Survival Benefit कहें या Money Back Benefit कहें तो हम आराम से समझ पाएंगे अभी जो Survival Benefit है इसकी जो प्रतम किस्ट होती है वो आपके Basic समझ ओड का 25 प्रतिशत प्लस वेस्टिस बोनस यानि कि Simple Reversionary Bonus जो त्रू आउट दे पॉस रिटम कलेक्ट होता रहता उसका भी 25 प्रतिशत आपको मिलता है और इस तरीके से आपको 3 किस्ट मिलती है इसलिए मैं क्यानि कि 25 प्रतिशत Basic समझ ओड का 25 प्रतिशत और टर्मिनल बोनस मिचौरटी पर इसी बीच जो यहां पर दैद बैनिफिट है उसको यहां पर इंशॉरेंस बैनिफिट कहा गया है क्यों कहा गया है क्योंकि इसमें अगर पॉलिस्टी टम के दुरान बीमाधारक की मृत्त निकालके दोनों में से जो भी अमाउंट जादा होगा वह नॉमनी को दे दिया जाएगा अगर एक्सिडेंटल टोटल पर्मानेंट डिसिबिटी केस है तो बीमाधारक को दे दिया जाएगा और उसके बाद ने पॉलिसी कंटीन्यू चलती रहेगी यानिकि मिचौरिटी से पहले जो सर्वाइवल बैनिफिट है वह भी मिलेंगे और मिचौरिटी बैनिफिट भी मिलेंगे अगर वीमाधारक जिंदा रहते हैं तो वीमाधारक को मिल जाएंगे आइधर नॉमनी को मिलने ही हैं क्योंकि यह चाइल्ड एड्यूकेशन बेस्ट प्लान है टोटल पर्म तो वो तो अंडर दा कवर होगा बाकि इसके लावादर को इंफेक्शन हो जाता है वो अंडर दा कवर नहीं होगा फिर आता है दूसरा प्रइंट ड्रग अब्यूस अब ड्रग अब्यूस आपको पता ही है कोई भी नशीला प्रदात का इंफिलेंस होना उसकी वह से एक्स अब इसमें हजाडर्स स्पोर्ट्स के बारे में बता गया साधरन शब्दों में कहा जाए ऐसे खेल जो जान लेवा साबित हो सकते हैं या ऐसी हो भी जिसमें जा सकती है जिसे लोग किक के नाम पर या स्टंट के नाम पर प्रफॉर्म करते हैं अगर पॉलिसी लेते वक्त उस से हमें इंजरी हो जाए और उस से हमें टोटल पर्मनेंट डिसिबिलिटी हो जाए वह भी अंटर दे कवर नहीं आएगा इसी के साथ में कोई भी क्रिमिनल एक्ट है जो एस पर्दा जो हमारा कानून है उसके अनुसार इलीगल है या अनलॉफुल है तब हमें गुरूप है कंट्री का वह आपको कर लेता है यह सिविल राइट हो जाते हैं ऐसे में आपको एक्सिडेंटल टूटल पर्मनेंट डिसिबिलिटी होती हो तो भी अंटर दे कवर नहीं आता नुक्लियर कंटैमिनेशन अब आपको पता है कंट्री में कोई ना कोई ऐसी जग है यहाँ पे अगर आप पैसिंजर हैं और कमर्शली लाइसेंस एरक्राफ्ट में बैठे हैं तब तो अरचित अंडर दा कवर है इसके इलावा अगर आप फ्लाइंग एक्टिविटीज में इन्वाल्व हैं और ऐसे में आपको टूटल पर्मनेंट डिसिबिलिटी हो जाती यह इसलिए बताया है क्योंकि बहुत सारे लोग यहीं पर ही फसते हैं उनको लगता है कि हमें पता नहीं है और वो सब कुछ करते और उनको लगता है कि अंडर दा कवर आ जाएगा आई होप यह चीज़ आप समझेंगे तब हम यहाँ पर एक्जामपल ले ले लेते हैं जि वो 3,884,927 रुपे का जाएगा सिंपल रिवर्शनरी बॉनस का जो रेट है वो 5 प्रतीशत है जो की बेसिक समझा जोट पे लागू होगा बॉनस का PDF ओल्ड़ी टेली ग्राम चैनल पे शेयर कर दिया गया है लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है SR का मतलब है सिंपल रिवर्शनरी बॉनस पीरड 12 साल का होगा क्योंकि पॉलसी के अंतिम के जो 3 साल होंगे वहाँ पे सिंपल रिवर्शनरी बॉनस नहीं मिलता है तो ऐसे में 12 साल में सिंपल रिवर्शनरी बॉनस जो खटा हो जाएगा 5 लाग का 5 प्रतीशत निकालेंगे तो 25,000 हो जाएगा उसमें बारे का गुणा करेंगे तो 3,000,000 रुपे के यहां पे वेस्टे सिंपल रिवर्सनरी बॉनस हो गया अब जो सर्वाइवल बैनिफिट पीरिड है वो पॉलिसी के लास्थ 3 साल हैं लास्थ 3 साल में जो उनकी बेटी है उनकी आयू 18 साल से लेकर के 20 साल के बीच में हो जाएगी तो जैसे इनकी बेटी 18 साल की होंगी इनको 2,000,000 रुपे मिल जाएंगे अगर बॉनस रेट यही रहा तो कैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं मिचौरिटी से पहले इनको और जब मिचौरिटी आएगी तो 25 प्रतिशत बेसिक सम अशौर का और 25 प्रतिशत वेस्टेस सिंपल डिवर्सनरी बॉनस और प्लस टर्मिनल बॉनस अब यहां पे जो मिचौरिटी पे आईउ हो जाएगी 6 साल की हैं वो 15 साल आप जोड लेंगे तो 21 साल की आईउ हो जाएगी तो ऐसे में प्लस दो लाख रुपे प्लस टर्मिनल बॉनस जो भी होगा वो कंपनी आपे पे कर पाएगी अब माल लीजे बीमा धारक को पॉलसी के साथ साल बाद देथ हो जाएगा या टोटल पर्मनेंट डिसिबिलिटी हो जाए तो ऐसे में बेसिक सम अचौड का कमपैरिजन कर लिया जाएगा SP यानि की सिंगल प्रिमियम जो की 3,84,927 रुपे का है उसका 105 प्रतिशत निकाल लेंगे तो 4,4,173 रुपे 35 पैसे का अमाउंट होगा अब ये 4,4,173 रुपे 35 पैसे का अमाउंट पांच लाख रुपे के से कम है तो यहाँ पे जो सम अचौड है पांच लाख रुपे का अगर accidental death है तो nominee को मिल जाएगा और अगर total permanent disability है तो Bima दारक को मिल जाएगा इसके बाद policy चलती रहेगी और end में survival benefit और maturity benefit मिल जाएगे I hope अब आपका doubt clear हो गया होगा तो इसी बाते वीडियो को like करें, share करें आपने वीडियो अंतक देखा उसके लिए बहुत बहुत insurance एक protection है protection कभी अदूरी नहीं लेते हैं और plan जब भी आप लें अच्छी तरीके से समझ के लें क्योंकि जब आप Bima को surrender करते हैं या discontinue करते हैं policy term के दोरान तो आपको यहां पर फिर नुकसान होता है ठीक है दन्यवाद आप सभी का बहुत बहुत आवार और maturity तक continue रखते ह आपको पूरी benefit मिल पाते हैं